नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SGS EDUCATION YouTube channel पर। मैं हूं अर्जुन डांगी और इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कंप्यूटर में इंटरनेट आप कैसे चला सकते हैं। कंप्यूटर में इंटरनेट चलाने के लिए आपको क्या करना होगा, बेहद आसान तरीका इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। पहले हमारा एक और वीडियो था जिसमें मैंने आपको कंप्यूटर में इंटरनेट चलाने के तीन तरीके बताए थे। वो वीडियो आपने बहुत पसंद किया। अगर आप तीन तरीके जानना चाह रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके आप वो हमारा वीडियो ज़रूर देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको वाईफाई अडाप्टर के बारे में बताने वाला हूँ। अब देखो, सबसे आसान तरीका होता है कंप्यूटर में इंटरनेट चलाने का। आपको ढाई सौ तीन सौ रुपये का ये देखिए इस तरीके से एक वाईफाई अडाप्टर मिलता है, बहुत ही छोटा सा, और इसको हम बोलते हैं वायरलेस यूएसबी अडाप्टर। ये वाईफाई अडाप्टर है, छोटा सा होता है, आपको केवल इसको सीपीयू के पीछे लगाना है और इसके साथ में आपको सीडी मिलती है जो कि आपको क्या करनी है, सीपीयू के अंदर लगाकर उसके बाद में इसमें इसमें जो सेटअप होता है उसको आपको इंस्टॉल करना होता है। तो जल्दी से चलिए मैं आपको बता देता हूँ और इंटरनेट चला के भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आइए हम सीपीयू पर चलते हैं और ये जो कंप्यूटर है ना, इसके अंदर मैं आपको लगाकर बताने वाला हूँ। ऑलरेडी हमने देखो दो दो मंगा रखे हैं, एक तो हमने इसमें लगा रखा है और दूसरा हम इसके अंदर भी लगाने वाले हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है वाईफाई अडाप्टर और इसके साथ में आपको सीडी मिलती है। ढाई सौ तीन सौ रुपये का आपको ये मिलेगा। ऑनलाइन आप इसको मंगवा सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया गया है, आप अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट से इसको मंगवा सकते हैं, लिंक ज़रूर आप चेक करें। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो वाईफाई अडाप्टर है इसको सीपीयू के पीछे लगाएंगे, ठीक है। तो वाईफाई को हम लगाते हैं, यहाँ पे पोर्ट्स खाली होंगे, किसी भी एक पोर्ट्स के अंदर हम इसको लगा देते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमने क्या किया, आ, इसको हमने इस तरीके से यहाँ पे लगा दिया। तो अब ये यहाँ पे लग चुका है। अब अगर आप इसको लगाने के बाद डायरेक्ट चेक करोगे ना तो यहाँ पर कुछ भी शो नहीं करेगा। उसके लिए साथ में आपको एक सीडी मिलती है जो कि आपको सीपीयू के अंदर लगानी पड़ती है। हम इसको क्या करते हैं, इस तरीके से लगाते हैं, खोल लेते हैं और लगा देते हैं। सिंपली आप इसको इस तरीके से ओपन करिए। ओपन करने के बाद सीडी आप इस तरीके से यहाँ पे लगा दीजिए और इस तरीके से इसको सेट कर दीजिए। सीडी को लगाने के बाद आपको पीसी के ऊपर एक नया ड्राइव शो करेगा। आप सिंपल इसके ऊपर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको बहुत सारे अलग-अलग ड्राइवर्स मिलेंगे। विंडोज़ ड्राइवर पर हम क्लिक करते हैं। उसके बाद में यहाँ पर विंडोज़ 10 के लिए है, एक्सपी के लिए है, विस्ता के लिए है, विंडोज़ 7, विंडोज़ 8 के लिए अलग-अलग ड्राइवर दे रखे हैं। हम विंडोज़ 10 के अंदर जाएंगे और यहाँ से ये जो ड्राइवर है इसको हम कम्प्लीटली कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल कर देंगे। उसके बाद आपको फिनिश पर क्लिक कर देना है।
अब आपको कंप्यूटर को रिस्टार्ट ज़रूर करना है। अगर यहाँ पर नीचे जाइए, इस पर क्लिक करिए, अगर आपको यहाँ पर कोई भी आइकन शो नहीं कर रहा है तो उसके बाद यहाँ पर नीचे आप क्लिक करिए इस आइकन पर, आपने जो भी सॉफ्टवेयर अभी ड्राइवर जो आपने इंस्टॉल किया है वो आपको दिखना शुरू हो जाएगा। आप सिंपल इसके ऊपर राइट क्लिक करिए और यहाँ से आप इसको लॉन्च कर दीजिए। लॉन्च करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से सॉफ्टवेयर दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने फ़ोन के अंदर हॉटस्पॉट को ऑन कर लेना है। यहाँ पर एक बार मैं आपको फ़ोन के अंदर बता देता हूँ, आपके फ़ोन के अंदर जो भी हॉटस्पॉट है आप इसको एक बार ऑन कर दीजिएगा। ऑन करने के बाद में यहाँ पर जो आपको सॉफ्टवेयर दिख रहा है इस पर आप क्लिक करिए और यहाँ से सर्च करिए तो आपका जो भी वाईफाई का नाम होगा, हॉटस्पॉट का नाम होगा, वो यहाँ पर शो करेगा। जैसे यहाँ पर हमारा गैलेक्सी एम ट्वेंटी है, इसके ऊपर हमने क्लिक किया और नीचे यहाँ पर कनेक्ट का ऑप्शन दे रखा है, हम इस पर क्लिक करेंगे। अब देखो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, केवल नेक्स्ट करिए। यहाँ पर आपके वाईफाई का जो भी पासवर्ड लगा हुआ होगा वो आपको यहाँ पर एंटर करना होता है। अब जैसे आप पासवर्ड एंटर करोगे तभी आप इसमें कर पाओगे, कनेक्ट कर पाओगे। हम यहाँ पर पासवर्ड को एंटर करते हैं। पासवर्ड को एंटर करने के बाद यहाँ से हम इसको नेक्स्ट करते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो वाईफाई है वो पूरी तरीके से कनेक्ट हो चुका है और नीचे यहाँ पर जो आपको पहले कुछ नहीं दिख रहा था, यहाँ पर भी आपका इंटरनेट एक्सेस मिल चुका है। अब हम क्रोम ब्राउजर को ओपन करते हैं। यहाँ से हमने सेलेक्ट किया और गूगल डॉट कॉम एक बार मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। अब देखिए हमारे कंप्यूटर के अंदर इंटरनेट चल चुका है। अब यहाँ पर जो दोस्तों मैंने आपको तरीका बताया है वो केवल आपको एक ही बार करना है। उसके बाद आप अपने मोबाइल के अंदर हॉटस्पॉट को ऑन कर सकते हैं या फिर राउटर जो है उसके अंदर आप हॉटस्पॉट को चला सकते हैं और डायरेक्टली आप पीसी के अंदर क्या कर सकते हैं, आपको नेटवर्क शो करेगा, डिवाइस शो करेगा, आप कनेक्ट करिए और आपके कंप्यूटर में इंटरनेट चलना शुरू हो जाएगा। तो ये छोटा सा एक प्रोडक्ट होता है वाईफाई यूएसबी अडाप्टर, आप इसको खरीद सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया है अगर आप वाकई में कंप्यूटर में इंटरनेट चलाना चाहते हैं तो। वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिए। मैं अर्जुन डांगी फिर मिलता हूं ऐसे नए वीडियोस के साथ। नमस्कार।